एक बार फिर आपका स्वागत है mahaul garam hai कार्यक्रम। ऐसे में आज हम पहुंच चुके हैं bulandshahr की सदर विधानसभा क्षेत्र। सत्ता भी है यहाँ पर, विपक्ष भी है, तमाम सभी लोग मौजूद हैं।
सात साल के अंदर एक मछुआरे के बेटे ने उत्तर प्रदेश के धुरंधरों को यह दिखा दिया है कि राजनीति करना किसे कहते हैं।
विकास आपका प्रमुख एजेंडा है, विकास के अलावा आपके पास कोई एजेंडे के साथ है नहीं। अब ऐसे में जो विकास की झड़ी लगी है उसको आप कैसे फुलझड़ी बनाएंगे? बसपा का समझ में ही नहीं आ रहा है कि स्टैंड उनका है क्या। क्या आप देखिए फंस गई है। अभी इन्होंने कहा कि राकेश टिकैत किसानों के, थोड़ी देर पहले बोल रहे थे कि वो किसान है ही नहीं। तो जो सत्ता मिल गई उसका जो सुख है वो भी कौन क्या जाने।
नहीं नहीं, विरासत में कुछ नहीं मिला, राजनीति में कुछ विरासत में नहीं मिलता।
हर नज़र बद नज़र नहीं होती, हर बात बा असर नहीं होती। जो होते हैं देश चलाने की मस्ती में चूर, उनको खुद की खबर नहीं होती।
अपनी मूर्ति लगवाना बढ़िया है,
सही है, अपनी मूर्ति पहले लगवा लो।
ठीक है। और, अ, सरदार वल्लभ भाई पटेल की लगी है वो गलत है। देखिए ये देखिए वो गलत है, ये सही है। वाह भैया मालिक वाह।
राख तले चिंगारी रख, कुछ तो पहरेदारी रख, अमन जरूरी है देश में, तू जंग की तैयारी।
नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। एक बार फिर आपका स्वागत है mahaul garam hai कार्यक्रम में। ऐसे में आज हम पहुंच चुके हैं bulandshahr की सदर विधानसभा क्षेत्र में। यहां पर आए हैं, यहां पर नेता हैं, यहां पर सम्मानित जनता भी मौजूद है। जानेंगे कि इनकी क्या समस्याएं हैं जिनका समाधान होना बाकी है और नेतागण हैं वो बताएंगे कि इसका समाधान कैसे होगा। सत्ता भी है यहां पर, विपक्ष भी है, तमाम सभी लोग मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले परिचय जो है वो आप लोग स्वयं अपना दीजिएगा।
हंसी प्रधान, समाजवादी पार्टी से।
जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप बताइएगा।
आनंद चौधरी, भारतीय जनता पार्टी।
जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत कार्यक्रम में शामिल होने का। आप बताइएगा।
प्यारेलाल जाटव, बहुजन समाज पार्टी।
ठीक है, बहुत बहुत स्वागत आपका कार्यक्रम में शामिल होने का। आप बताइएगा।
शिखर अग्रवाल, उत्तर प्रदेश निषाद पार्टी से महासचिव की जिम्मेदारी के नाते यहाँ आया हूँ।
ठीक है, बहुत बहुत स्वागत आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। इसी के साथ जनता का भी बहुत बहुत स्वागत कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। एक बार तालियां हो जाए जनता, आप सब लोग तालियां बजा दीजिएगा एक बार। ठीक है, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले जब शुरुआत करते हैं तो हमेशा सत्ता के पास आते हैं, क्योंकि सवाल तो सत्ता से ही होगा। ऐसे में आपसे मैं ये जानना चाहूंगा कि यहाँ की विधानसभा सदर विधानसभा लगती है ये, आपको ऐसा क्यों लगता है कि इस विधानसभा में जनता को एक बार फिर आपको मौका देना चाहिए, एक बार फिर आप सत्ता में आ सकते हैं, एक बार सत्ता की जो चाबी है वो फिर एक बार आपकी जेब में ही आनी चाहिए?
सत्ता में आने का एकमात्र कारण होता है विकास कार्य। हमने जनता के लिए कितने विकास के कार्य किए, तो जो हमने bulandshahr विधानसभा की बात करें या ज़िले की बात करें या प्रदेश की बात करें, तो उसमें अगर मैं विकास के कार्य गिनाने शुरू करूं तो शायद आपका समय भी कम पड़ेगा। उसके लिए मेरे पास एक पत्रक भी है और जिस विषय पे सड़क सुरक्षा स्वास्थ्य
ठीक है, आप किताब उसकी बाद में छाप दीजिएगा, लेकिन हाँ अभी पांच पॉइंट बता दीजिए।
बता सकता हूँ।
इस ज़िले में अब से पहले कभी भी मेडिकल कॉलेज नहीं था। मेडिकल कॉलेज से मैं अस्पताल बनना अलग चीज़ है, मेडिकल कॉलेज अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है। इससे यहाँ के लोगों को भी रोज़गार मिलेगा। यहाँ के जो छात्र छात्राएं बहुत दूर दूर तक जाते थे उनको भी यहाँ सीखने पढ़ने के लिए अवसर प्राप्त होगा।
ठीक है, आप दोनों लोग ध्यान से सुनिएगा, कितना सही कितना गलत बाद में बताइएगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट।
दूसरा पॉइंट, उत्तर प्रदेश के अंदर जो हमने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट हम लेके आए, हर उसका एक प्रोडक्ट होगा, उससे भी उस पर फोकस किया जा सकता है। हर ज़िले का अपना एक उत्पाद है, उसको भी हम बहुत गंभीरता से ले रहे हैं। आने जाने की जाम की समस्या के लिए आपकी जानकारी में बता दूं कि bulandshahr और जो पीछे आवास विकास से एक नदी पर पुल स्वीकृत हो चुका है, उस पर काम अभी शुरू हो जाएगा। तो ये सड़क और स्वास्थ्य और बिजली और पानी, यही।
मोटा माटी में आपकी बात समझ गया। आप मोटा माटी ये कहना चाहते हैं कि विकास के साथ आप दोबारा से चुनाव में आना चाहते हैं, विकास आपका प्रमुख एजेंडा है, विकास के अलावा आपके पास कोई एजेंडे के साथ है नहीं। तो ऐसे में समाजवादी पार्टी से मैं पूछना चाहूंगा, ये तो विकास की झड़ी लगा दी इन लोगों ने, अब ऐसे में जो विकास की झड़ी लगी है उसको आप कैसे फुलझड़ी बनाएंगे?
देखिएगा, ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं। आप अभी जाकर के सड़क पर देखिए, ये जब सत्ता में आए थे तो इन्होंने कहा था कि हम गड्ढे भर रहे हैं। आज ये अपने खुद गड्ढे देख लें, सड़कों में कितने गड्ढे हैं, और टोल वसूला जा रहा है, जबकि कायदे में टोल नहीं वसूल सकते अगर सड़क में गड्ढे हैं तो। आप देख लीजिएगा, bulandshahr के चारों तरफ देख लीजिएगा, सड़कों की इतनी बुरी हालत है। आए दिन
इससे पहले जब ये सत्ता में है, इससे पहले सत्ता में कौन था?
सत्ता में हम ही लोग थे, समाजवादी।
ठीक है, तो आपने गड्ढे बनाए थे कि सड़क बनाई थी?
हमने सड़कें बनाई थी, हमने हाईवे बनाए, हमने चार चार शहरों में मेट्रो ट्रेन चलाई, हमने बच्चों को लैपटॉप बांटे। इन्होंने ये केवल हिंदू मुसलमान और ये झूठी बातों पर राजनीति करने वाले लोग हैं। इन्होंने जनता को गुमराह किया है जाति के नाम पे, जमीन पे इन्होंने कोई कार्य नहीं किया,
ठीक है, ये धर्म के नाम पर करते हैं, आप किसके?
केवल धर्म के नाम पे। हम धर्मनिरपेक्ष हैं, नहीं हम जाति के नाम पे नहीं करते, हम विकास के नाम पे राजनीति करते हैं।
आप जाति के नाम पर, आप जाति के नाम पर।
हमने विकास किया है इस प्रदेश में।
ठीक है, असदुद्दीन ओवैसी भी इस बार जो चुनाव हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में उसमें आ चुके हैं, तो ऐसे में लग रहा है कहीं आपका जो जातीय गणित है वो फेल हो जाए?
कुछ नहीं होगा, जनता समझ चुकी है, वो इन्हीं की बी टीम है, वो इन्हीं के आदमी है, पैसा दे करके उन्हें समाज में उतारा जा रहा है, वो इनसे कुछ नहीं, जनता समझ चुकी है, उन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बिहार से सबक ले चुके हैं और हमने पश्चिम बंगाल में देखा होगा, यूपी में ओवैसी साहब से कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमारी पार्टी की उसमें।
ठीक है, बहुत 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 शानदार बोले आप। ठीक है, बसपा पर आते हैं। बसपा का समझ में ही नहीं आ रहा है कि स्टैंड उनका है क्या। आप बीजेपी के साथ लगते हैं, नरम व्यवहार है आपका बहुत। विपक्षी दल जैसे सपा आती है, मुखर होकर बोलती है बिल्कुल खिलाफत में, आप थोड़ा सा कहीं ना कहीं जगह छोड़ देते हैं, तो ये क्या है? क्या आप ये सोच रहे हैं कि एक वक्त ऐसा आएगा कि आप शायद कोलिशन गवर्नमेंट भी बना लें इनके साथ?
हमारे पास जो है, हमारी जो राजनीति है, हमारी जो राज समता मूलक समाज की स्थापना करना हमारी राजनीति का सबसे पहला मुद्दा है, क्योंकि हम समाज के ऊपर बात करते हैं और शिक्षा के ऊपर बात करते हैं, बहन बेटी की सुरक्षा के लिए बात करते हैं, विकास की बात करते हैं। अगर ये विकास की बात बीजेपी बात करती है तो अब आप नगर की सड़कें देख लो कितने गड्ढे हो रहे हैं, हाईवे देख लो, स्टेट हाईवे देख लो, सब में गड्ढे गड्ढे हो रहे हैं। ये कह रहे हैं योजनाओं की बात, योजना जो है वो हमारी बहन जी की सारी योजना है। ये मेडिकल की बात कर रहे हैं, मेडिकल पास कब हुआ? जगह नहीं मिल पा रही थी ना समाजवादी गवर्नमेंट में जगह मिली, ना बीएसपी गवर्नमेंट में जगह मिली। जगह मिली, ये पीछे जो तहसील बनी हुई है इन्होंने जगह दे दी। और जो एयरपोर्ट बनना है जेवर में, वो भी बहन जी की देन है। जो हाईवे बनने हैं वो भी बहन जी की देन है। इन्होंने सिर्फ एक काम किया है, शहरों का नाम बदलना, सड़कों का नाम बदलना, कोई विकास कार्य नहीं किया है। लेकिन ये झूठी राजनीति करते हैं, हिंदू मुसलमान की राजनीति करते हैं, समता मूलक समाज की स्थापना करने के लिए कोई बात नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के अलावा कोई बात नहीं करते।
ठीक है, ये बताइए कि आपको लगता है कि bulandshahr सदर की बात करूं तो यहाँ पर आपका कुछ जनाधार बचा भी है?
हमारे विधायक यहाँ दो बार पहले विधायक रह चुके हैं और अब के भी हमारा ही विधायक यहाँ से जीतेंगे सौ परसेंट।
चलिए ठीक है, अब आते हैं निषाद पार्टी पर। ये बताइए कि आप, ठीक है, एक समय था सपा के साथ थे, अब बीजेपी के साथ हैं, निषाद पार्टी से हैं आप। निषाद पार्टी के लिए बता दूं लोगों को कि निषाद पार्टी की 2016 में स्थापना हुई थी, लेकिन उसके बाद ठीक ठाक पार्टी चल रही थी, ठीक ठाक था, छोटा दल था, लेकिन इसके बाद 2016 के बाद जब इन्होंने गोरखपुर में जो कमाल किया उसके बाद पार्टी को एक बड़ा जंप मिला। इसके बाद पार्टी अब धीरे से खिसक कर बीजेपी के पास आ गई। ऐसे में एक बात बताइए कि निषाद, ठीक है, आप लोग जो राजनीति करते हैं वो मल्ला की करते हैं, केवट की करते हैं, जातियों की करते हैं, ऐसे में ये वही जातियां हैं जिन्होंने राम को गंगा पार कराई थी, राम को पार कराया था, तो आपको क्या लगता है कि इस बार बीजेपी की जो नैया है वो भी आप ही पार कराने वाले हैं?
उत्तर प्रदेश का गरीब मछुआरा समाज, वंचित, दलित, मजलूम, किसान, नौजवान, छात्र, बेरोजगार आज आशाओं की निगाहों से मान्यवर डॉक्टर संजय कुमार निषाद की तरफ देख रहा है। मान्यवर साहब ने समाज के हित के लिए जितने कड़वे घूंट थे, जितना जहर था, सब अपने कंठ में पिया है। जब समाज को बचाने के लिए, समाज को उसका मान सम्मान अधिकार दिलाने के लिए, रोटी कपड़ा शिक्षा रोजगार मकान दिलाने के लिए समाजवादी से गठबंधन करना पड़ा। समाजवादी पार्टी ने पीठ में छुरा घोंपने का काम करा है।
क्या किया, उनके बेटे को टिकट नहीं दिया?
बेटे को टिकट देने की बात नहीं थी। जब समाजवादी पार्टी से हमारा गठबंधन हो गया, समाजवादी पार्टी ने कहा संतोषजनक सम्मानजनक सीटें आपको दी जाएंगी, अंतिम सूची जारी हो गई, हमारी पार्टी को सम्मान नहीं मिला, हमारे कार्यकर्ताओं को, हमारे कैडराइट लीडरों को सम्मान नहीं मिला। तब मान्यवर साहब ने समाजवादी पार्टी से गठबंधन तोड़ा। मुलायम सिंह बहुत अच्छे नेता थे। ये जो अखिलेश यादव हैं, विरासत में राजनीति मिली है, विरासत से तय नहीं होंगे सियासत के फैसले, ये उड़ान तय करेगी आसमान किसका है। मान्यवर संजय कुमार निषाद उत्तर प्रदेश और देश की राजनीति के वो बाज हैं कि जिसमें जितने भी विपक्षी हैं उन सबको खत्म करने का काम सत्तर साल बनाम सात साल की लड़ाई उत्तर प्रदेश के अंदर चली है। सात साल के अंदर एक मछुआरे के बेटे ने उत्तर प्रदेश के धुरंधरों को यह दिखा दिया है कि राजनीति करना किसे कहते हैं।
अट्ठारह प्रतिशत मछुआरा समुदाय पूरे प्रदेश में सरकार बनाने के लिए और दिल्ली की सल्तनत को हिलाने के लिए काफी है। सात प्रतिशत वाली बसपा ने अपनी सरकार बनाई, तीन प्रतिशत वाली यादव समाज पार्टी की जो समाजवादी पार्टी है उसने अपनी सरकार बनाई। अट्ठारह प्रतिशत मछुआरा उत्तर प्रदेश और देश में किंग मेकर की भूमिका निभाने के लिए तैयार है।
ठीक है, आप अपने आप को किंग मेकर्स मानते हैं कि किंग किसी और को बनाएंगे, योगी जी को किंग बनाएंगे।
किसी भी पार्टी का जब दूसरी पार्टी से गठबंधन होता है तो किसी प्रत्याशी के लिए चुनाव नहीं लड़ाया जाता, किसी पार्टी के लिए चुनाव नहीं लड़ाया जाता। एनडीए गठबंधन को जिताने की उत्तर प्रदेश में अब की बार मान्यवर साहब ने ऐलान किया है, एनडीए गठबंधन साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीटें जीतेगा और जो गठबंधन तय करेगा उसके बाद उस मुख्यमंत्री को पेश किया जाए।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शानदार बोला आपने। ठीक है, जनता भी यहाँ पर बैठी हुई है, किसी के कोई सवाल होंगे अपने नेताजी के लिए तो उनसे हम पूछेंगे। जी बताइए।
मैं यहाँ पर जो समाजवादी पार्टी के प्रतिनिधि बैठे हैं, मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि अभी उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने कुछ नहीं किया है, उन्होंने हाईवे नहीं दिए, गड्ढे दे दिए, ये दे दिए। तो मैं पूछना चाहूँगा, जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, पूरा देश वो हाईवे कांड हुआ था, रेप कांड हुआ था, तो ऐसे ऐसे इनके वो रहे हैं कारनामे। और दूसरी बात अभी कही थी कि अभी जो है bulandshahr को ये सब जानते हैं, चारों तरफ से हाईवे देने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया। उसके बाद जो अभी मेरठ वाला हाईवे है वो भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार में दिया और बनके तैयार एक साल में हो गया। उसके बाद मैं बसपा के जो प्रतिनिधि हैं उनसे भी ये पूछना चाहता हूँ, जो वो बता रहे थे कि अभी बहन जी ने ये किया वो किया, अगर ये सब किया तो आज बहन जी की ये स्थिति क्यों होती जा रही है? सभी एग्जिट पोल में उनका जो तीसरे और चौथे नंबर के पायदान पे वो खिसकती जा रही है, तो आज उनकी ये स्थिति क्या है? मैं इन सपा और बसपा दोनों के प्रत्याशियों से ये पूछना चाहता हूँ कि आप किन मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे जो आप पे जनता विश्वास करे।
सत्ता से आपका कोई सवाल नहीं।
जी, सत्ता से कोई सवाल नहीं है, सत्ता से हम संतुष्ट हैं, हम दोबारा भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार से।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, दोबारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने वाले हैं। ठीक है, समाजवादी पार्टी पर आ जाते हैं वापस।
से तो इनका सवाल यूं नहीं है कि कोई ये भाजपा ही है,
अरे जनता को आप सीधे टैग कैसे करेंगे?
जनता नहीं है ये, मैं कहना चाहूंगा।
जी,
लेकिन दूसरी बात जो मेरे भाई ने ये शब्द कहा कि हाईवे पे जो वो हुआ है बलात्कार, हमारी सरकार ने तुरंत उस बेटी को पूरा उन सब जितने भी मुजरिम थे उनको जेल में डालने का काम करा, उसको सहायता करने का काम करा। ये बताएं, मथुरा में जिस बेटी के साथ में, दलित बेटी के साथ में बलात्कार हुआ, इन्होंने उनके परिवार को उसकी बॉडी भी नहीं देखनी दी और जबरदस्ती प्रशासन के साथ में जलवा दिया। ये हमसे बात करते हैं, ये समाजवादियों की होड़ नहीं कर सकते कतई भी जो है, ये कभी भी समाजवादियों की होड़ नहीं कर सकते। हमारी सरकार ने माननीय अखिलेश यादव जी ने, नहीं नहीं, ये सब भाजपा की देन थी।
मुजफ्फरनगर के दंगे भी आपकी सरकार में हुए।
मुझे हाँ बिल्कुल, ये इन्हीं का षड्यंत्र था।
मुजफ्फरनगर के दंगे आपकी सरकार थी मालिक।
सरकार हमारी थी, लेकिन हमेशा इस देश में जब जब दंगे हुए हैं उसमें आरएसएस और भाजपा के लोगों का हाथ रहा है।
हाथरस वाले मामले पर ये कहते हैं कि आपने इसको मुद्दा इतना बड़ा बना दिया था नहीं।
नहीं, ये बताइए बलात्कार हुआ या नहीं हुआ?
मुजफ्फरनगर दंगे हुए थे कि नहीं हुए थे?
नहीं, आप ये बताइए कि वहां हुआ नहीं हुआ? आप मथुरा में दंगे हुए थे, लेकिन हमारी हमारी सरकार ने तुरंत जिम्मेवारी हमारी थी, हमने कंट्रोल किया।
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, मुजफ्फरनगर के दंगे हुए थे कि नहीं? सरकार किसकी थी, जिम्मेदारी किसकी होती है?
इनकी तरह नहीं है तानाशाह।
कैसे कंट्रोल किया आपने? इतना लंबा खींच दिया, इतने लोग मर गए उसमें, कैसे कंट्रोल किया आपने?
के बारे में बात करिए ना, मथुरा क्या किया कि रात में उसकी चिता जला दी और वालों को भी दिखाया।
जी जी जी, उस पर भी आऊंगा, इनसे बात करूंगा जी।
बलात्कार तो अपने आप होंगे। जब बदायूं रेप कांड में मुलायम ये कहेंगे कि नौजवानों से गलती हो ही जाती है, तो कैसा देश देना चाहते हैं, कैसा प्रदेश देना चाहते हैं? तो ये बलात्कार कोई पार्टी नहीं कराती, सह जरूर हो सकती है, अपराध कोई पार्टी नहीं कराती।
अरे आप तो करा रहे हैं मालिक, क्या कर रहे हैं?
अपराध
गाड़ी चढ़वा दी आपने, आपके जो मंत्री जी के बेटे हैं वो साहबजादे जाकर नेपाल में बैठ गए।
देखिए, जहां तक गाड़ी चढ़वाने की बात है, वो हाई कोर्ट के जज से न्यायिक जांच प्रक्रिया उसमें चालू हो गई है, उस पर अधिक बोलना उचित भी नहीं होगा क्योंकि हाई कोर्ट के उसमें अंडर में उसकी जांच है। लेकिन फिर भी वहाँ किसानों का कोई प्रदर आंदोलन नहीं चल रहा था। वहाँ तो बलबीरपुर में मुख्यमंत्री आ रहे थे, उप मुख्यमंत्री, उनको झंडा दिखाने के लिए वहाँ वो आया, ड्राइवर के पत्थर मारा, उसका सिर फूटा, उससे गाड़ी डिसबैलेंस हुई। हम जो भी उसमें मरा, हमारा बूथ अध्यक्ष मरा, ड्राइवर मरा, किसान मरे, हमें आठों का उतना ही दुख है।
बोले अपराध मुक्त की बातें बड़ी बड़ी, लेकिन इसके बाद इस तरीके की चीजें आपके मुझसे, जी बताइए।
देखेगा ये जो कह रहे हैं वहां जो किसानों की जो हत्या के या एक्सीडेंट्स है जो उसके, वो सत्ता के नशे में चूर थे। किसान को पीछे से टक्कर मारी है गाड़ी ने, ना कि कोई पत्थर मारने के बाद में डिसबैलेंस होकर गाड़ी गई है। सोशल मीडिया पे पूरे पे पूरे पे तस्वीरें घूम रही हैं, गाड़ी सीधी सड़क से ऊपर किसानों के ऊपर चढ़ाई है, कोई पत्थरबाजी नहीं हुई, वो तो सीधे जा रहे थे, पीछे से किसानों के ऊपर टक्कर मारी है, सत्ता के नशे में चूर थे।
ठीक है, चलिए सत्ता के नशे में चुप।
एक मिनट और लूंगा। और जो इन्होंने बदायूं रेप की बात कही है, उसमें सीबीआई जांच हुई थी, रिपोर्ट रिपोर्ट निकलवा के देख लीजिएगा। उन बच्चियों का मर्डर या खून करने में उन्हीं के परिवार के लोग दोषी थे, केवल समाजवादी को तो खामोखा की मीडिया ने खामोखा की तूल दे करके उसमें
ठीक है, आप भी पवित्र हैं, आप भी पवित्र हैं, ठीक है। आपसे एक सवाल पूछूंगा, आप मेरे जहन में एकदम से आ गया इसलिए पूछ लेता हूं। लखीमपुर में जो कुछ हुआ ठीक है, दुर्भाग्यपूर्ण था, जो कुछ है ठीक है, प्रशासन भी काम कर रहा है, सरकार भी किसानों से बातचीत कर रही है, जहां तक मामला सुलझ गया है, ठीक है। इसके बाद यह है कि विपक्षी पार्टियां जो थी सब लोग उसको इनकैश करने के लिए आगे बढ़ने लगे, राजनीति करने लगे, ये मेरा मानना है, ठीक है। इसके बाद आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं आप पीछे रह गए और प्रियंका गांधी सारी फुटेज खा गई?
नहीं, हम पीछे नहीं रहे, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जाना चाहते थे, उन्हें घर में अरेस्ट कर दिया। हमारे पूरे समाजवादी प्रदेश के हर सड़क पे थे, प्रदर्शन किया हम लोगों ने। हम
प्रियंका गांधी की, राहुल गांधी की तो फोटो आ रही है, गले मिलते हो बढ़िया सी, आप, आप नहीं पहुंच पाए, वो पहुंच पाए, इच्छा शक्ति की कमी है।
नहीं नहीं, बिल्कुल ये होता, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को बिल्कुल घर में ही अरेस्ट कर लिया, नहीं निकलने दिया सरकार ने, क्योंकि पता है कि अगर रा-, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी वहां पहुंच गए, अखिलेश यादव जी पहुंच गए, क्योंकि समाजवादियों की संख्या ज्यादा है, कहीं ये हीरो ना बन जाए, ताकि सरकार ने अपने सत्ता का गलत दुरुपयोग किया और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को घर से नहीं निकलने दिया, वहीं अरेस्ट कर लिया।
वही तो मैं कह रहा हूं, इच्छा शक्ति की कमी है क्या? क्योंकि प्रियंका गांधी तो चली गई, आखिर में मिली आई, वो लड़ती रही आखिरी वक्त तक,
नहीं, हम भी लड़े आखिरी वक्त तक, हमने जाने का और उसके बाद में भी गए, हमने खूब प्रयास किया, जाने नहीं दिया। ये सत्ता का दुरुपयोग करते हैं और पुलिस को इस्तेमाल करते हैं, सारी सरकारी मशीनरी को हमारी सभी सरकारों के खिलाफ में इस्तेमाल करते हैं।
आपके खिलाफ इस्तेमाल करते हैं।
हाँ बिल्कुल करते हैं।
ठीक,
जहां तक चार किसानों की या आठ किसानों की बात है तो इनसे पूछो, रामकोला चीनी मिल पर जो किसान धरना दे रहे थे उनमें बारह किसान किसकी सरकार में मरे थे? ये चार की चिंता कर रहे हैं, हमने तो उन्हें मुआवजा भी दिया। अयोध्या में राम
मुआवजा से खरीद लेंगे क्या? कैसे मुआवजा से? 45 लाख रुपए जान की कीमत है।
पंद्रह सौ राम सेवक वहां कार सेवक मारे अयोध्या में, वो किसकी सरकार थी? वो किस नशे में थे? वो किस नशे में मारे थे पंद्रह सौ? वो भारत के नागरिक
मैं वर्तमान की बात करूंगा, आप इतिहास की बात करेंगे, कैसे चलेगा?
मैं भी तो पिछले नहीं, जो उसमें अपराध अपराधी कर सकता है, लेकिन अपराध बच नहीं, अपराधी बच नहीं सकता। अपराधी बच
ठीक है, क्या करें?
देखो मैं बताता हूँ, भाजपा के लोग हमेशा झूठ की राजनीति करते हैं। इनके विधायक थे कुलदीप सेंगर, वो बलात्कार में फंसे, उनको प्रयास बचाने का करती रही गवर्नमेंट।
आपकी पार्टी से तो विधायक इस तरीके से निकाले जा रहे हैं, धीरे धीरे होते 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 गिनती के विधायक रह गए हैं। कहाँ है पार्टी?
पार्टी सत्ता में आएगी, मैं बता रहा हूँ।
सत्ता में जितने विधायक थे वो तक तो निकाल मारे मायावती जी ने।
इन्होंने आज तक अब जो एक्सीडेंट कराया उन्होंने उसको पकड़वाया नहीं आज तक। बहन जी के शासन में बुलाकर, घर पे बुलाकर विधायक और एमएलए को गिरफ्तार करवाया। गुड्डू पंडित हमारे यहाँ के एमएलए थे, डिवाइस है, उनके लिए बुला के अपने घर पे बुला के उन्हें गिरफ्तार करवाया। भाजपा के लोग हमेशा जो मुलजिमों को बचाने का काम करते हैं, अपनी सरकार के लोगों को बचाने का काम करते हैं, क्योंकि कितने इनके प्रदेश में, देश में आज दस महीने किसानों को बैठे हो गए, कोई प्रधानमंत्री ने एक भी उनकी नहीं सुनी, और आज इतने लोग किसान मर गए, प्रधानमंत्री जी ने आज एक ट्वीट तक नहीं किया उनके।
आपने भी कहाँ सुनी? आप भी तो जा सकते थे विपक्ष के तौर पर, विपक्ष का तो काम है, कहाँ गए? मायावती को एक बार, मायावती जी को एक बार नहीं देखा गया।
मिश्रा जी गए हमारे पार्टी के, ना वो गए ना हम किसानों को यहाँ।
मिश्रा जी तो ब्राह्मणों को साध रहे हैं, मिश्रा, मिश्रा जी तो ब्राह्मण सम्मेलन कर रहे हैं, कहाँ किसानों के लिए?
किसानों की बात कर रहे हैं जिन्होंने किसानों की चीनी मिल बेच दी और दूसरी सरकार ने, समाजवादी ने उसे बंदी कर दिया था। हमने तो आके किसानों की मिल चलवाई है। किसानों।
आपने मिल चलवाई है, ठीक है, और मिश्रा जी तो ब्राह्मण सम्मेलन कर रहे हैं, आप उनको कहाँ किसानों से जोड़ रहे हैं?
क्यों? किसान हमारी पार्टी में, किसान मजदूर सब हमारी पार्टी में, कौन क्यों नहीं है हमारी पार्टी में? सारे लोग हैं, ब्राह्मण भी हैं, सारी सब समाज की पार्टी है हमारी, एक समाज की पार्टी थोड़ी है। तो सभी के पास जाएंगे, ब्राह्मणों के पास भी जाएंगे और दलितों के पास भी जाएंगे, मुस्लिम के पास भी जाएंगे और जाटों के पास भी जाएंगे, सबके पास जाएंगे। जब
ठीक है, ये तो इनके पास जाएंगे, आप किनके पास जाएंगे?
कश्यप, केवट, मल्ला, कहार, गायकवाड़, तुरिया, बाथम, तेली, तमोली, लोहार, प्रजापति, झालो, पालो, माल, बिंद, गडरिये, भर, राजभर, हस्तकार, दस्तकार और शिल्पकार, निर्बल, शोषित, वंचित, दलित, मजलूम, किसान, नौजवान, छात्र, बेरोजगार आज उत्तर प्रदेश में मान्यवर साहब की तरफ आशाओं की निगाहों से देख रहा है कि हमारे परिवार का नीति निर्धारण कौन करेगा, हमारी महिलाओं की सुरक्षा कौन करेगा, हमारे बच्चे जो स्कूल से वंचित रह गए, सत्तर सालों से आने जाने वाली सरकारों ने मछुआरे के बेटों को बालू मोरंग खनन का सारा काम छीन लिया, सारे पट्टे छीन लिए, नाव के चक्कू चलाने के लिए छोड़ दिया। अब निषाद का बेटा नाव के चक्कू नहीं चलाएगा, अब निषाद का बेटा अपनी नाव से, जैसे भगवान राम को पार लगाया था निषाद राज ने जब सेना दी थी तब भगवान राम लंका पे युद्ध जीत पाए थे, ऐसे ही भगवान राम ने अपने राम, अपने सखा निषाद राज को गले लगाया, कैबिनेट में जगह दी थी, तब इस धरती पे रामराज आया था।
आप कैबिनेट में जाना चाहते हैं, जैसे निषाद राज आप कह रहे हैं राम की कैबिनेट में थे, ठीक है, वैसे ही आप भी कैबिनेट में जाना चाहते हैं, बस कैबिनेट तक ही का सफर है।
पार्टी का जन्म, पार्टी के नेता, पार्टी के कार्यकर्ता, हर पार्टी के लोग अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष को मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री बनते हुए देखना चाहते हैं। वो दिन दूर नहीं कि जिस दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की कुर्सी पे निषाद पार्टी का झंडा होगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की कुर्सी के पीछे जो राजकीय चिन्ह है, जिस पर दो मछलियां और धनुष तीर का निशान है, वो कुर्सी चीख चीख के चिल्लाती है, ए निषाद राज के वंशज, धिक्कार है तुझ पे, तू आज तक अपना कब्जा इन लोगों से वापस नहीं ले पाया। वो वक्त आ गया।
ठीक है, ठीक है, बात समझ गया आपकी। ये देखिए आपकी पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन इनका सपना जो है वो मुख्यमंत्री बनने का है। संजय निषाद साहब को मुख्यमंत्री बनते हुए देखना चाहते हैं ये। तो छोटी छोटी पार्टियां जो आपके साथ जुड़ी हुई है।
मैं अपने भाई को दिवा स्वप्न देखने के लिए बधाई दे सकता हूँ, इससे ज़्यादा मैं राजनीतिक जातिगत राजनीति की चर्चा ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। दिवा स्वप्न देखने के लिए बधाई है भैया को। कांड होता है तो मोदी जी पूरी रात जग के उसे मैनेज करते हैं और कंट्रोल करते हैं और कंट्रोल कर
भैया शिखर धवन की, शिखर धवन, शिखर धवन एक क्रिकेटर है, उसकी उंगली टूट गई तो मोदी जी ने ट्वीट कर दिया। यहाँ चार किसान मर गए, अभी तक ट्वीट नहीं किया। जनता पूछ रही है।
ट्वीट से देश नहीं चलता।
अभी तो आप कह रहे थे कि किया, आप कह रहे हैं कि देश से ट्वीट नहीं चलता, फंस गए आप, फंस गए आप। अभी आपने कहा कि मोदी जी रात भर परेशान रहे, अब उन्होंने एक ट्वीट भी नहीं किया। अब आप
कंट्रोल किया व्यवस्था को जो वहां
कौन सा कैमरा लगा के आप देख रहे थे कि वो इतना परेशान रहे?
है? कैसे नहीं परेशान, फिर सुबह कैसे समझौता हो गया किसानों के साथ, कैसे उन्होंने बात मान ली सरकार की, कैसे उनका अंतिम संस्कार हो गया।
राकेश टिकैत आपकी टीम के हैं?
हमारे टीम के नहीं है, किसानों के हैं वो। उन्हों, उन्होंने
ठीक है, अब देखिए फंस गई है। अभी इन्होंने कहा कि राकेश टिकैत किसानों के, थोड़ी देर पहले बोल रहे थे कि वो किसान है ही नहीं, जो वहां पर थे वो किसान नहीं थे। राकेश टिकैत किसानों के कैसे हो गए?
कौन कह रहा है किसान नहीं है? किसान है।
आप ही ने बोला, आपकी क्लिप अभी पलटवा के चलवा दूंगा। आपने कहा वो किसान है ही नहीं, वहां पर जो थे
हाँ नहीं, वो वहां जब मरे वो तो किसान है।
मरे किसान है। आपके मंत्री के बेटे की गाड़ी से वो मरे, वो किसान है। तो आप मानते हैं कि आपके मंत्री की बेटे की गाड़ी से चार किसानों की मौत हुई?
यूपी इकतीस ए एस एक हजार नंबर है।
आप जानते हैं कितना दुर्भाग्यपूर्ण, ठीक है रुकिए, आप ये जानते हैं कितना दुर्भाग्यपूर्ण है कि आपके मंत्री के बेटे की कार से इस देश के अन्नदाता, चार अन्नदाताओं की मौत हो गई और आपने अभी तक इस्तीफा देने की बात नहीं की।
एक सरदार जी की कार से गोपीनाथ मुंडे का एक्सीडेंट होता है, एक्सीडेंट एक्सीडेंट है, किसी का भी हो सकता है, एक्सीडेंट किसी का भी हो सकता है।
अरे आप ये बताइए, शर्मनाक बयान है ये।
माधवराव सिंधिया भी एक्सीडेंट में खत्म हुए थे,
एक्सीडेंट किसी का भी हो सकता है, ये समझिए। तो अगर आप, अगर आप कहने का मतलब समझिए, कहने का मतलब समझिए कि अगर आप, अगर आप सरकार के विरोध में, सरकार के विरोध में प्रदर्शन करते हैं तो आपका एक्सीडेंट हो सकता है। बाद में इनके नेता कहेंगे कि एक्सीडेंट तो होते रहते हैं भैया, एक्सीडेंट हो जाते हैं। चलिए ठीक है, आप कुछ कहना चाह रहे थे।
देखिए साहब, बीजेपी
डेढ़ लाख मरता है, आपने चार किसान कुचल के इसलिए मार दिए कि उन आंकड़ों में इनकी भी गिनती की जा सके।
मारे नहीं है वो, आ, चलती गाड़ी के आगे आ गए, उससे उसे दुर्घटना हुई है। ये केवल एक दुर्घटना है।
अरे साहब चलिए ठीक है, चलिए बोलिए।
देखिए साहब, बीजेपी ने देश के अंदर महंगाई बहुत करी है। एक हजार रुपये का सिलेंडर, सौ रुपये से ऊपर का पेट्रोल, सौ रुपये से ऊपर का डीजल, ये कोई महंगाई की तुक है। अब जनता इसमें पिस रही है। डेढ़ सौ रुपये किलो रिफाइंड हो रहा है, एक सौ अस्सी रुपये किलो सरसों का तेल हो रहा है। लोग
अरे भैया कौन सी चाबी लगी है, थोड़ा रुकिए। हाँ बड़ा बताइए। हाँ
सरिया महंगा हो रहा है, अस्सी रुपये, अस्सी रुपये सरिया हो रहा है, कोई लोहा अस्सी रुपये हो रहा है। देश के अंदर त्राही त्राही मची हुई है, लेकिन लोगों को परेशान करने का, बरगलाने के अलावा बीजेपी का कोई काम ही नहीं है।
ठीक है, इसका उपाय क्या है?
इसका उपाय है गवर्नमेंट इसको महंगाई को कम करे। कुर्सी पे बैठे हुए राजनीति करते हैं ये।
ठीक है, बिल्कुल जो ठीक है, जमीनी मुद्दा है, जमीनी बात है, ठीक है। महंगाई की भी बात कर लेनी चाहिए। महंगाई तो आसमान छू रही है। वो एक समय था जब आप सिलेंडर लेकर सड़कों पर निकल जाते थे, जब छह सौ रुपए का सिलेंडर मिलता था, साढ़े चार सौ का, पाँच सौ का, छह सौ तक का मिलता था। आज तो हजारों की बात हो रही है, तब भी आप घर पे बैठ कर आराम से चूल्हा चौका कर रहे हैं।
2012 और 13 में कांग्रेस सरकार ने दस-दस हजार करोड़ के दो ऑयल बॉन्ड जारी किए, जिनका पेमेंट 22 में आने वाला है, चालीस हजार करोड़ रुपए भी वो देना है। तो इन्होंने तो उधार लेके खाया है जनता से, हमें वो पे करना पड़ रहा है। ईरान से जो इन्होंने ऑयल लिया था उसका भी मोदी सरकार ने आके पेमेंट।
मैं उद्योग व्यापार मंडल से हूँ।
हाँ, ये बहुत बढ़िया काम किया आपने। हाँ आप बताइए।
आप ये समझिए, हमारी लगातार सरकार से मांग चल रही है कि इसे जैसे सारी चीज़ों को जीएसटी में लेके आए, अगर पेट्रोलियम और गैस को भी जीएसटी में लेके आते हैं तो आप समझ लीजिए जो सौ रुपये का है ये तुरंत साठ रुपये का पेट्रोल हो जाएगा। और उससे जो व्यापार को जो नुकसान हो रहा है, जो ट्रांसपोर्टेशन ये सारी चीज़ें हैं, तो हमारी जो लगातार सरकार से मांग चल रही है कि आप इसे एक छोटी सी चीज़ पेट्रोलियम और गैस को अगर ये जीएसटी में ले आए, इनको भी फ़ायदा होगा, सरकार को भी फ़ायदा होगा। लेकिन इस लेवल पर आपको पेट्रोल से या शराब से पैसा चाहिए, शराब से लेते रहो कोई बात नहीं है, लेकिन पेट्रोल तो आम आदमी की परेशानी है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक पर एक मुखिया जो घर का होता है उसका क्या काम होता है कि अपने घर का के लिए धन अर्जित करना। वो काम है व्यापारी का, उद्यमी का, कि अपने देश के लिए धन वो अर्जित कैसे करता है। उद्यमी के लिए या व्यापारी के लिए इस सरकार ने नहीं, किसी भी सरकार ने आज तक सोचा भी नहीं होगा। आपने इतनी डिबेट की होगी, किसी ने ये कहा कि मैं व्यापारी के लिए कुछ सोच रहा हूँ, किसी ने ये कहा कि मैं उद्यमी के लिए कुछ सोच रहा हूँ। वियतनाम जो हमारे उत्तर प्रदेश से भी छोटा एक देश है, वहाँ पे एक सुई की नोक से भी जाएगा सारी चीज़ें, और टेक्नोलॉजी इतनी है वहाँ पर, क्या हमारे हिंदुस्तान में नहीं हो सकती? फ्री का नाज अनाज बांटो, फ्री की सारी चीज़ों ने लोग, हमारे मोदी जी ने सबसे पहले ये बात कही थी कि मैं हर हाथ को काम दूंगा, लेकिन फिर हर हाथ को वो फ्री में जो अनाज दिया जा रहा है ना, कहीं ना कहीं वो हमारे पैसे से, हमारी मेहनत जो सोलह घंटे की है उससे ही दिया जा रहा है। टैक्स के लिए हम सारी चीज़ें जुटाएं, और जीएसटी में जितनी परेशानियां हैं व्यापारी को है इस समय, उद्यमी को जितनी परेशानी है, मैं सरकार को नहीं दोष दे रहा हूं कि मोदी सरकार ने कहा, हर सरकार ने किसी ने भी व्यापारी के लिए, उद्यमी के लिए हिंदुस्तान में कुछ नहीं सोचा आज तक।
ठीक है, ये एक व्यापारी की आवाज है, इसके लिए तालियां हो जाए। बहुत सही इन्होंने बात कही, बहुत शानदार इन्होंने बात कही।
इन चीजों को आपने समझा। एक देखिए, हर वर्ग को साधने की जरूरत है। व्यापारी जो है वो आर्थिक व्यवस्थाओं को देश की, राज्य की, शहर की, गांव की, उनको संभालता व्यापारी है। अगर व्यापारी नहीं होंगे, अगर व्यापारी इस तरीके से परेशान नजर आएंगे, चीजों के समस्याओं के सामने बैठे हैं अपनी लेकर, और आप समाधान की बात नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा? आर्थिक जो दृष्टि है, जो आप जीडीपी की तमाम बातें करते रहिए, आंकड़े दिखाते रहिए, लेकिन एक व्यापारी क्या कह रहा है उसको भी तो सुनिए।
जी, जहाँ तक व्यापार व्यापारी अपने आप करते हैं, सरकार माहौल देने का कार्य करती है। इस सरकार से पहले, योगी सरकार से पहले कितने व्यापारी लुटते थे, कितनी चैन छिनती थी, कितने अपहरण होते थे। इस सरकार को आने के बाद क्या एक स्वस्थ और शांति का भयमुक्त समाज का माहौल नहीं बना है क्या प्रदेश?
ठीक है, ये चीज मेरे को ठीक है, इस पूछना चाहता था मैं आपसे। ठीक है, ये मैं कई दफा कई जगह मैं गया, कई जगह मैंने जानने की कोशिश की, तो व्यापारियों ने इस बात को हालांकि कहा कि अपराध जो है वो कम हो गया।
मैं, मैं इस बात को बिल्कुल एक्सेप्ट करता हूं कि योगी जी की सरकार में व्यापारी सुरक्षित जरूर हुआ है, क्योंकि जितना भी यहाँ पे राहजनी और जितने भी जेल से, जेल तक से हमसे फिरौती मांगी जाती थी, bulandshahr का यहाँ पे इतिहास रहा है।
हाँ
लेकिन उससे आगे बढ़ के नियम जो इसके बड़े दम घोटू जो नियम है, कम से कम इस पे तो विचार करो, इसके लिए तो सोचो, व्यापारी के लिए तो सोचो। बस सुरक्षित है व्यापारी, जो पहले लुटता था, पिटता था, जो, अ, अ, सर, जेल से भी फिरौती मांगी जाती, वो अब सेफ है बिल्कुल।
ठीक है, तो कहीं नफा कहीं नुकसान दे दिया आपको। ठीक है, हाँ जीएसटी।
अभी मेरे सपा के और ये सभी लोग कह रहे थे कि पेट्रोल के दाम बढ़ गए। क्या जब इनकी सरकारें थी, क्या जब पेट्रोल के दाम नहीं बढ़ते थे? दूसरी बात, अभी इन्होंने जीएसटी को लेके कहा पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं। जब केंद्र सरकार ने पेट्रोल को, पेट्रोल और डीजल के दाम जीएसटी में लाने का के लिए एक प्रस्ताव रखा था, तब जो कांग्रेस और अन्य राज्यों में जो सरकारें थी
देखिए, नहीं नहीं, मैं, मैं, मैं कहना चाहूंगा डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, गैस के दाम बढ़ रहे हैं, इसको किसी भी दृष्टि से डिफेंसिव मोड पे नहीं लाया जा सकता। सबकी जेब से पैसा जा रहा है भैया, सबकी जेब से पैसा जा रहा है, नहीं उसको डिफेंसिव मोड पे नहीं लाया जा सकता। जी बताइए।
साढ़े तीन सौ रुपए का सिलेंडर था जब चूड़िया फेंक रही थी स्मृति ईरानी।
जी जी जी, ठीक है, ठीक है। तो आप क्यों नहीं फेंक रहे? आप भी तो विपक्ष में हैं, क्यों घर पे बैठकर, घर पे बैठकर ट्विटर के टाइपिंग से आप क्या कर लेंगे?
कौन हम कर, हम कर रहे हैं? और जहां तक सुरक्षा की बात कर रहे हैं, मेरे भाई जो कह रहे हैं, यहां तो जेल तक में लोग सुरक्षित ना रहे, जेल में मर्डर हो गए।
विपक्ष की कोई भूमिका है? विपक्ष की कोई भूमिका है?
आप उत्तर प्रदेश में तो जेल में मर्डर हो गए, जनता की बात कर रहे हो आप, जेल तक में मर्डर हो गए और जनता तरसता है।
किसकी बात कर रहे हैं आप? ठीक है, मुख्तार अंसारी को, ठीक है, ये बताइए मुख्तार, ठीक है, मुख्तार अंसारी को आप कैसा मानते हैं? ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए।
और
मुख्तार अंसारी को आप कैसा शख्स मानते हैं?
कौन सा
मुख्तार अंसारी को,
मुख्तार अंसारी? अब मेरे तो व्यक्तिगत उनके बारे में मैंने उनकी जीवनी तो नहीं पढ़ी है।
मुख्तार अंसारी को आप कैसा शख्स मानते हैं?
मैंने कह तो दिया कि मैं उनके बारे में कोई जीवनी नहीं पढ़ी है उनकी।
आप उन्हें जानते भी नहीं,
हाँ, जानता हूं, नाम सुना है मैंने उनका।
आप उनको कैसा मानते हैं?
कैसा मानते?
जैसे अखिलेश यादव जी ने जब उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया तो कहा कि ठीक है, एक मैसेज गया कि माफियाओं को नहीं रखना अपनी पार्टी में।
हाँ बिल्कुल, तो हमारी पार्टी में है।
आप उन्हें माफिया मानते हैं?
हाँ नहीं, मैं नहीं मानता।
मानते हैं? आप नहीं मानते? आपके अखिलेश यादव जी ने जब उन्हें बाहर किया तो यह मैसेज दिया गया था कि माफियाओं को पार्टी में नहीं रखना।
हाँ तो अब नहीं, मैं नहीं मानता जी।
आप मानते हैं वो माफिया थे? विरासत में जो सत्ता मिल गई उसका जो सुख है वो भी कौन क्या जाने।
नहीं नहीं, विरासत में कुछ नहीं मिला, राजनीति में कुछ विरासत में नहीं मिलता।
ऐसा है विरासत में मिला है जयंत शाह जी को, हमें कोई विरासत में मिला। जब सरकार में आए थे हम पीछे, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने पूरे प्रदेश में जन जन यात्रा करी थी और घर घर साइकिल चलाई थी और सड़कों पर रहे थे। ऐसा नहीं है बिल्कुल जो है, आप गलत कह रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पूरे जमीनी नेता हैं।
आप बताइए कि अगर आपकी सरकार, आप जैसा दावा कर रहे हैं, अगर आपकी सरकार आती है तो कुछ होगा? ये तो लोग कर गए जो करना था।
हम राम मंदिर के विरोध में नहीं हैं, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश कर दिया।
नहीं, नहीं, राम मंदिर की बात नहीं कर रहा मैं, यहाँ पर कानून व्यवस्था की बात कर रहा हूँ। ये लोग जिस तरीके से इन्होंने बोला कि गोली चल गई होगी तो चलवा दी, ये कह रहे हैं कि गाड़ी चढ़ गई तो चढ़ गई।
पूरा देश जानता है जैसा बहन जी ने शासन दिया है, आज तक किसी भी मुख्यमंत्री ने ऐसा उत्तर प्रदेश में शासन नहीं दिया है। सब लोग जानते हैं, कहते भी हैं, वो लोग भी कहते हैं जो वोट हमारी पार्टी को नहीं देते हैं, वो भी ये बताते हैं।
आरोप, आरोप बड़े तगड़े लग जाते हैं कि टिकट के लिए पैसा लिया जाता है,
वो पैसा क्या भाजपा में जो पैसा पैसा
अच्छा, भाजपा में भी लिया जाता है।
पैसा भाजपा में लिया जाता है और पैसा इतना लिया जाता है भाजपा में किसी पार्टी में, पार्टी चलाने
ठीक है, आपकी पार्टी कम पैसा लेती है, भाजपा ज्यादा लेती है,
पैसा नहीं लेती, हमारी पार्टी पैसा नहीं लेती। पार्टी को चलाने के लिए कार्य जो सदस्य बनाए जाते हैं उसके द्वारा ही।
वो पैसा देते हैं। ठीक है, पैसा देना पड़ता है मतलब, ठीक है, समझ गया आपकी बात। ठीक है, ये बताइए, ठीक है, ये लोग तो पैसा दे दे के पार्टी में टिकट ले लेते हैं, आपकी पार्टी में क्या है?
निषाद पार्टी स्वच्छ छवि की राजनीति करती है, गरीब और शोषित वर्ग की जिन
ठीक है, आप बार बार जातियों का नाम बड़ी जल्दी एक बड़ी तेजी में ले जाते हैं। ये बताइए कि ठीक है, आपकी पार्टी की बात हो गई, आप अगर ठीक है किंग मेकर की भूमिका में भी आ गए, तो आप ये इन लोगों को क्यों नहीं याद करते? ठाकुरों को क्यों नहीं याद करते? बनियों को क्यों नहीं याद करते? ब्राह्मणों को क्यों नहीं याद करते? ये जातियां क्या करें, राज्य छोड़ के चली जाएं?
जो जातियां राजनीतिक रूप से परिपक्व हैं, पहले उसे भोजन दिया जाएगा। डॉक्टर के पास जब मरीज आएंगे तो पहले उसे दवाई देनी चाहिए डॉक्टर को, जो ज़्यादा रोगी होगा। जो कम रोगी होगा उसका द्वितीय स्थान पर नंबर रखना चाहिए। तो जिस समाज की बहत्तर वर्षों से लगातार अवहेलना की गई, जिन्होंने आर्यों से लड़ा, निगटों से लड़ा, शकड़ों हुगड़ों से लड़ा, मुगलों से लड़ा, अंग्रेजों से लड़ा, जब जाके अपने देश को आज़ाद कराया, क्या भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2014 से उन्नीस थी, क्या राम मंदिर बना? नहीं बन पाया। जब निषाद राज साथ आए तब मंदिर बना। जब निषाद राज के आने से और राम के मिलन से धरती पर शांति आई थी, तो आज भी भारत के अंदर और उत्तर प्रदेश के अंदर अगर शांति की आवश्यकता है तो निषाद राज और राम का मिलन कराना होगा। भारतीय संस्कृति भी यही चाहती है। और जो हमारा समुदाय है, जो आप कह रहे हैं ठाकुरों की बात नहीं करते, ब्राह्मणों की, उत्तर प्रदेश निषाद पार्टी के अंदर हमारे पास ठाकुर, ब्राह्मण, वैश्य, मैं खुद वैश्य जाति से बिलोंग करता हूँ, जनरल कास्ट से बिलोंग करता हूँ। एक हिंदू
ठीक है, आप मानते हैं कि आप परिपक्व हो चुके हैं इन सरकारों में, और ये जो केवट मल्ला इनकी आप बात कर रहे हैं, इन जातियों की बात कर रहे हैं जो पिछड़ी रह गई।
संविधान की जो स्थापना हुई थी वो दो शब्दों से मिला के हुई थी, एक सम और एक विधान। सम का मतलब है बराबर और विधान का मतलब है न्याय। सभी को बराबरी का अधिकार मिले, इसके लिए संविधान की स्थापना की गई थी।
भारत की सभी समस्याओं का समाधान जिस किताब के अंदर है, जिस चीज के अंदर है, उसका नाम संविधान है। हम हर एक संविधान की बात को लागू कराने की मांग करते हैं। संविधान में छियासठवें अनुच्छेद में अनुसूचित जाति जनजाति की सूची के क्रमांक में तुरिया की उपजातियां कश्यप, केवट, मल्ला, कहार, गायकवाड़, तुरिया, चाई लिखा हुआ है। हमारा लिखा हुआ आरक्षण आज तक हमें नहीं दिया गया है। इन बसपा की सरकार ने हमारे लिखे हुए आरक्षण पे सुप्रीम कोर्ट में रोक लगवाई, पीआईएल डाल के अपील करा के उस आरक्षण को हमारे समुदाय को रोका गया। समाजवादी की पार्टी की सरकार ने हमारे आरक्षण को रोका। अब जो सत्ता में होगा उससे आरक्षण मांगा जाएगा। तंत्र मंत्र यंत्र षड्यंत्र और प्रपंच से निषाद पार्टी अपने समाज के एक एक द्वार पर निषाद के यहाँ आरक्षण पहुंचाएगी।
इन्होंने जितनी भी बातें बोली उसमें मैंने एक शब्द पकड़ लिया, इन्होंने बोला षड्यंत्र। ठीक है, आपने भी वही पकड़ लिया। ये बताइए, षड्यंत्र का भी शब्द का जिक्र कर रहे हैं, डर लग रहा है?
नहीं, षड्यंत्र का तो हमने
आपने इनको अपनी पार्टी में तो मिला लिया, इन्होंने पूरी लाइन में बोलते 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 एक शब्द बोल दिया षड्यंत्र के साथ भी, तो ये षड्यंत्र क्या है?
ये इनके जबान भी फिसल सकती है। वैसे षड्यंत्र हमने स, इनका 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 षड्यंत्र हमने वैसे वहाँ स्याना स्याना ही समय भी देखा है।
वो कुछ कायम है इनका षड्यंत्र। ये किनके, ठीक है, ये किसके खिलाफ षड्यंत्र था? आपके खिलाफ कर सकते हैं या इनके खिलाफ कर सकते
ये तो अब किसी के भी खिलाफ कर सकें, जब स्याना में कर सकें इतना बड़ा षड्यंत्र।
हैं? ऐसे लोगों को साथ रखना ठीक है?
अब ये तो ऊपर वालों का फैसला है, ये पूरी उसका प्रतिनिधित्व नहीं करते। नहीं नहीं, पूरी पार्टी का प्रतिनिधित्व नहीं करते। अगर इन्होंने कह दिया तो पूरी निषाद पार्टी इनकी नहीं हो गई, या इनकी विचारधारा से वो नहीं चल रही, उसकी विचारधारा से
नहीं नहीं, पार्टी का पक्ष रखने के लिए बैठे हुए हैं, तो वो अगर षड्यंत्र की बात कर रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं आहट सी महसूस नहीं हो रही कि खतरा भी हो सकता है? आए तो सपा से ही हैं।
नहीं सर, हाँ, षड्यंत्र शब्द थोड़ा परेशान तो करता ही, अगर आगे वाला कहने लगे।
ठीक है, नेताजी परेशान हो गए। चलिए ठीक है, ठीक है, एक बार इनको, एक बार, एक, एक बार इनको जी अपना नाम बताइएगा पहले।
जी भाई साहब, मेरा नाम नरेंद्र बंसल है।
ठीक है, बंसल साहब क्या कहना चाहते
मैं कहता हूँ कि भाई साहब ने दरअसल जो है समाजवादी पार्टी के जो हमारे नेता बैठे हैं, उन्होंने अपना विषय रखा माफिया के बात को लेकर जो है। आजम खां हैं,
हैं? तो शिक्षा भी तो बता देंगे अभी उन्हें,
शिक्षाविद बता देंगे। आज तक भी ये मान लीजिए कि जितना भी योगी सरकार ने उनके लिए कार्रवाई करने का काम करा है, अखिलेश जी ने कोई बोलने का काम किया क्या? वो इसलिए नहीं किया कि वो दोषी हैं। मुख्तार अंसारी हैं, अतीक और अतीक अतीक अहमद हैं, समझे साहब? उन लोगों को बारे में भाई साहब ने एक बात कह दी कि साहब वो अपने इलाके के देवता हैं, मसीहा हैं।
समझ रहे हैं? विकास दुबे भी मसीहा था अपने इलाके का। हाँ,
नहीं नहीं, इन सब के लिए वो सब मसीहा हैं जो जाति विशेष धर्म विशेष से बिलोंग करते हैं। कोई हिंदू धर्म में कोई व्यक्ति जो है अपने आप में उसका तो विरोध करेंगे ये। माननीय मुलायम सिंह जी उनके लिए कुछ ही बोल देंगे, कार से गोली चलवा देंगे। अगर कोई जाति विशेष धर्म विशेष के लिए अगर कहीं कोई आपत्ति का विषय आता है तो उसके लिए कुछ ना कुछ बोलने का काम करेंगे। जब आप हिंदुस्तान में रह रहे हैं तो आप केवल और केवल धर्म विशेष की बात क्यों करते हैं?
इनका गणित आप समझते हैं, यादव और मुस्लिम जो गणित इनका वाई एम।
वो वो गणित आपका जो है वो यदि आप हिंदुस्तान में हैं तो गणित आपको नहीं लाना चाहिए।
हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, ऐसा
उनका भी गणित हिंदू मुस्लिम का है,
नहीं नहीं, उनका हिंदू मुस्लिम का नहीं है, उनका केवल और केवल धर्म विशेष का है।
धर्म विशेष वही हिंदू मुस्लिम का, वही वही बात।
एक शब्द और कहना चाहूंगा, जो निषाद और भगवान राम की बात चल रही है, तो निषाद ने कभी भी सत्ता नहीं मांगी थी, सत्ता भगवान राम को ही मिली थी। हाँ, लेकिन एक बात जरूर थी, जब स्वागत हो रहा
पूरी सेना तो निषाद राज की ही थी।
जब स्वागत हो रहा था तो निषाद जी को निमंत्रण तो दे दिया, वो आए नहीं। तो उन्होंने जब तक अपना राज तिलक नहीं करा लिया, जब तक निषाद राज वहां पर आ नहीं गए। तो सत्ता तो जाएगी बीजेपी पर ही, लेकिन उनके साथ साथ वो आपका उसी।
नहीं, ये ठीक है, इसमें मैं थोड़ा सा मैं भी बोल देता हूँ। मैं भी संजय निषाद साहब को सुन रहा था, उन्होंने भी एक बात बोली कि ठीक है, जैसे श्रीलंका को हमने राम जी को जितवाने का काम किया, वैसे यहाँ भी हम काम करेंगे। चलिए, वो अपना है, बढ़िया है, अपनी अपनी पार्टियों के अपने अपने फलसफे। हाँ जी बताइए।
देखिए साहब, ये तो लड़ाई लड़ते रहेंगे,
जनता
जनता पिसती रहेगी, पिसती आई है। मैं दो शब्द कहूँगा, हर नज़र बद नज़र नहीं होती, हर बात बा असर नहीं होती, जो होते हैं देश चलाने की मस्ती में चूर, उनको खुद की खबर नहीं होती। एक शख्स है जो चला रहा है, उसके पीछे टांगे पे टांगे पे टांगे खींच खींच के बेकार करे जा रहे हैं देश को। क्या कर रहे हैं ये, क्या किया इन्होंने अपने टाइम में, क्या करके दिखाया इन्होंने आज तक, ये तो कोई बताए। सिवाय जनता को टांग खींच ली, तू इधर आ जा, तू इधर आ जा, तू ऐसा मत कर, तू मेरी पार्टी में घिसिया। अरे क्या है ये, मेरी समझ में कुछ नहीं आता। एक कर रहा है, बहुत अच्छी आस्था लेके कर रहा है, उसमें मैं कोई कमी नहीं समझता। वो ईश्वर का रूप है हमारे देश के अंदर, उसे करने दें। हम सारे हिंदू मिलके, सारे मुसलमान मिलके उसको सपोर्ट करें, हिंदुस्तान जिंदाबाद करें। भारत के नौजवानों, भारत को पहचानो, भारत की रीत क्या है, भारत की शान क्या है, इसके खिलाफ हम कहीं, कहीं ना जाएं। बस इतना ही।
ठीक है, ठीक है, बढ़िया, आपका मिल गया। हाँ बताइए।
हमारे मोदी जी और योगी जी ऊपर से जो भी कार्य कर रहे हैं वो बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। लेकिन महंगाई का जो मुद्दा आया है, ये तो वास्तव में महंगाई तो हुई है, चाहे वो पेट्रोल पे हुई है या किसी भी चीज़ पे, बहुत सारी चीज़ों पे, सिलेंडर वगैरह पे महंगाई तो हुई है। और एक इन्होंने जो है जो कपड़े पे जीएसटी पाँच परसेंट, भाई रोटी कपड़ा मकान, तीन चीज़ को लगभग जो उस पर रखा गया है, तो इन्होंने जो कपड़े पे पाँच से बारह परसेंट का जो टैक्स लगाया है, ये इन्होंने बहुत ही जो गलत लगाया है। ये।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं समझ गया, आप महंगाई के मुद्दे पर बात करें। ठीक है, आपने इसको सीधे राष्ट्रीय मुद्दे से जोड़ दिया। ये बताइए, ठीक है, राष्ट्रीय मुद्दा एक अलग है, 370 पे हम लोग जा सकते हैं, सर्जिकल स्ट्राइक पर जा सकते हैं, स्ट्राइक पर जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन अभी विधानसभा चुनाव है, इसको लेकर चर्चा कर रहे हैं, तो ऐसा बताइए आप कि महंगाई जो है वो एक अगर आम आदमी को परेशान करती है, आप भी आम जनता में आते हैं, तो ये बताइए आपको महंगाई परेशान नहीं करती?
नहीं करती, वो इसलिए नहीं करती, वहाँ जो इतना खर्च होता है, नहीं नहीं नहीं, मोदी जी की नाम नहीं ले रहा मैं, वहाँ जो खर्च होता है, जो करता है देश चलाने के लिए, ऊपर बैठा हुआ जो भी है, वहाँ पैसा चाहिए।
मोदी जी की फोटो चल जाती है पेट्रोल पंप पे,
हम लोग अपने देश के लिए अगर कुछ धन दे दें तो घाटा नहीं आएगा। देश जब ही चलेगा जब हम इस देश को चलाने की इच्छा रखेंगे।
तो आप कह रहे हैं महंगाई जो बढ़ रही है वो देश चलाने के लिए बढ़ रही है।
इतनी नहीं बढ़ रही, हम सहन कर सकते हैं।
आप सहन कर सकते हैं, कई लोग हैं सहन, एक रिक्शा चलाने वाला वो रात में कैसे सहन कर लेगा?
नहीं, ये, ये भाई साहब रिक्शा चलाने वाले से पैसा, अगर रिक्शे चलाने वाले से पाँच सौ रुपये मांगे जाए वो दे सकता है।
मतलब महंगाई खूब बढ़ा दो, मोदी जी हैं तो मुमकिन है।
गरीब आदमी से, गरीब से गरीब आदमी से, जो जितना गरीब है, जितनी हैसियत है, उस हिसाब से देश चलाने के लिए अगर पेमेंट लिया जा रहा है तो मैं समझता हूँ कोई गलत, गलत काम नहीं हो रहा।
अच्छा, ठीक है, ये जो महंगाई बढ़ रही है ये देश चलाने के लिए पेमेंट लिया जा रहा है।
नहीं नहीं, पेमेंट नहीं, मैं ऐसे नहीं कह रहा मैं। देश की सुरक्षा के लिए जो भी कार्य किए जा रहे हैं उसके लिए खर्च तो चाहिए, नहीं चाहिए? वो कहाँ से आएगा, किसके पास रखा है?
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
महंगाई जो बढ़ी है ना, जो जो महंगाई तो देखो, देखो महंगाई तो बहुत बड़ी है भाई साहब, एक मिनट जरा, भाई साहब एक मिनट, महंगाई तो बढ़ी है ये जोगी, भाई साहब एक मिनट, महंगाई तो बढ़ी है देखो जोगी, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है कि महंगाई कहीं बढ़ी है, लेकिन इस गरीब का जो गरीबी और ये जो महंगाई, भाई साहब एक मिनट, जो गरीबी है और जो हमारी महंगाई हुई है, आप ये समझें, और जितना पैसा इन अधिकारियों पे और जो नेताओं पे अगर नोट पे अगर एक्सपायरी डेट डाल दी जाए तो सबका देश का कल्याण हो जाएगा।
ठीक है। अब ये बताइए आप कि रात में अगर किसी के पास भोजन करने का रुपया ना हो, देश में गरीबी है इस हद तक की कि किसी के पास रात में भोजन करने के लिए पैसे ना बचे, तो वो रात में क्या करे? मोदी जी की फोटो लगा के, दो अगरबत्ती लगा के ये बोले कि देश के नाम पैसा चला गया?
जिसके पास है, अगर ऐसी स्थिति है तो उसकी हेल्प करने का हमारा फर्ज बनता है। किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से उसको खाना खिलाया जाए, उसको सुलाया जाए और उसके परिवार के बारे में भी ध्यान दिया जाए।
ठीक है, महंगाई अगर और बढ़ती है तो बढ़ती रहे।
नहीं नहीं, इतनी नहीं बढ़नी चाहिए,
अरे तो देश के नाम जो पैसा जा रहा है और जाएगा तो और जाएगा।
इतनी नहीं बढ़नी चाहिए, ना ही इतनी बढ़ रही है। आदमी मान रहा है इस बात को।
हाँ नहीं ठीक है, ये व्यापारी है, इनसे इनकी बात सुन लें। हाँ
हर चीज़ का सॉल्यूशन है। अगर आप महंगाई है तो इन महंगाई से करने की जगह उद्यमी और व्यापारी पे अगर ध्यान दे दें, हम लोग लोग जो परेशान हैं, उद्यम यहाँ पर लग, वो नहीं है, वो कोई बात नहीं, वो सक्षम है, है ना?
कहाँ परेशान है वो तो कह रहे हैं परेशान नहीं है।
मैं प्रतिनिधित्व सबका करता हूँ तो वो सक्षम है। सक्षम भी लोग इस देश में हैं और गरीब भी लोग इस देश में हैं, कोई बात नहीं है।
अच्छा एक, अच्छा ठीक है, हाँ
एक मिनट में एक एक मिनट में पूरी बात कर लूँ। तो सच अगर उद्यमी पर ढंग से ध्यान दिया जाए, जैसे विदेश पर जब आप वियतनाम, चाइना, इन सब की चीज़ें बात करते हैं तो यहाँ पर अगर उद्यम अच्छे से लग जाए तो ये ये गरीबी जो है हट जाएगी। बिल्कुल।
समझ गया आपकी बात। हाँ
भाई साहब ने सक्षम कहा, सक्षम नहीं, मैं सारा देश के ऊपर देना चाहता हूं, अपना जीवन छोड़कर सब कुछ, मेरे दुख जितना भी पैसा है सब मैं देना चाहता हूं देश के लिए। ले लें, नहीं जीवन तो उसके साथ लगे, नहीं नहीं मेरे सुनो बात समझिए भाई साहब, ऐसी नहीं आप जिस टाइप की बात कर रहे हैं, आप तो कोई कर रहा है ना उसको पकड़ो, किसी भी तरीके से उसको नीचे घेरो, ये चीज है आपकी सोचने की।
आप देश के नाम देना चाहते ठीक है, चलिए मैं समझ गया, ये पर्सनल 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 है, इनका अपना है कि हाँ ठीक है, ये देश के नाम देना चाहते हैं,
भाई साहब सेठ जी हैं, गरीबी क्या होती है,
वो देना चाहते हैं, ठीक है ना, आप तो कुछ नहीं देना चाहते।
लेकिन उन्होंने महंगाई के बारे में जो बात कही है,
सेठ की बात सुनिए, मेरी किराए की दुकान है कृष्णा नगर में, चलिए आप, एक हज़ार सत्तर रुपये महीना देता हूँ। मेरा एक मकान है एक सौ तिहत्तर वर्ग गज में, वो भी मेरे फादर का है, उसमें भी हम दो भाई हैं, किच किच चल रही है।
नहीं नहीं ठीक है, मैं आपकी बात समझ गया। नहीं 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 ठीक है, वो अपना नहीं मेरी बात समझ, मेरी बात नहीं नहीं मेरी बात नहीं नहीं अब ठीक है, ठीक है, आप बैठ जाइए, आप बैठ जाइए, आप बैठ जाइए, ठीक है, आप बैठ जाइए, ठीक है, मैं समझ गया, उनका व्यक्तिगत है, वो देना चाहते हैं,
केवल आपसे एक मिनट लूंगा। दरअसल में इन्हें नहीं पता गरीबी क्या चीज होती है। इन्हें गरीब, हाँ मुझे पता गरीबी क्या चीज होती है, मैंने देखा है।
आपको पता है।
और देखो परेशानी
ठीक है ठीक है ठीक है, नहीं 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 ठीक है,
एक मिनट एक मिनट भाई साहब, जब आपका नंबर आए बोलना सर, बोलना बोलना सर, बोलना सर। मैंने मैंने गरीबी भी देखी है, मैं गांव से हूं, किसान हूं, बहुत छोटे परिवार से हूं। और दूसरी बात सुनो, इन्होंने क्या, अरे सुनिए भाई साहब,
ये बताइए, चलिए ठीक है, एक बात बता दीजिए, ये बात नहीं, एक बात है, एक बात मैं जनता से करना चाहूंगा, मैं कहीं भी जाता हूं, मैं कहीं भी जाता हूं, नहीं एक मिनट, एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, मैं कहीं भी जाता हूं, किसी भी नेता से बात करूं, नेता जब अपना परिचय देता है तो ये चीज शुरुआत में कह देता है कि मैं बहुत गरीब हूं, मैं बहुत गरीब था, मेरे घर में खेती किसानी होती थी, साइकिल से नेता नगरी, ये करते करते कब गाड़ी फॉर्च्यूनर हो जाती है, चार पहिया हो जाती है, ये दो पहिया चार पहिया कैसे हो जाते हैं?
पहले तो मेरी एक बात सुन लीजिएगा, एक मिनट सुनिएगा। हो सकता है लोग यहाँ गाड़ी से आए हों, मैं मोटरसाइकिल से आया हूं, कहो तो अभी तुम्हें दिखाऊं।
ठीक है, ये बताइए मुलायम सिंह, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
फौजी का बेटा हूं, एक्स आर्मी का बेटा हूं, बड़े भाई फौज में से रिटायर्ड है, छोटा भाई फौज में नौकरी करता है, चाचा जी फौज से रिटायर हैं, जीजा जी फौज में है, पूरा आर्मी परिवार से बिलोंग करता हूं और इतना बड़ा हूं, आज भी फौज का ही राशन खा रहा हूं, समझ गए, जॉइंट फैमिली में रहता हूं। और जैसे भगवान राम के आदर्श की भैया निषाद राज वाले कह रहे थे ना, तो आप सबसे मेरा निवेदन एक है कि आप चलिए मेरे साथ, मैं गौशालाओं में गाय की हालत दिखाऊंगा तुम्हें। जिस हिंदुत्व की बात करते हो कि गाय सुरक्षित है क्या?
आपके राज में गौशालाएं बहुत बढ़िया थी, बहुत बढ़िया से गायों को रखा जाता।
अच्छी थी, हमारे यहाँ गाय, गौ गाय की इतनी बुरी हालत नहीं।
ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ
देखिए, जहां तक गाय की बात है, गाय, गंगा और गरीब, भाजपा ही इनके करीब, और किसी दल ने इनके बारे में नहीं सोचा है, ना ये सोचेंगे। हमारे लिए सत्ता साधन है, साधन नहीं है। इनके लिए सब कुछ है तो सत्ता साधन।
ठीक है, ओके,
आप ये बताओ, सारी बात चल रही है गाय गोबर पे और उस पे बात, आप कह रहे हो गरीबी और अमीरी की हाथ भी बात नहीं, मैं कह रहा हूँ
किस पे? हाथी पे बात करें, मूर्ति पे बात करते हैं, हाथी की मूर्तियों पे बात करें, ठीक है। नहीं, अरे आप महाशय, आप कहाँ गरीबी, आपके मुख से गरीबी का स्वर अच्छा नहीं लगता, आप क्या मूर्ति बनवा दें?
रोजगारी की बात करो, कितनी मतलब कितनी कितनी मतलब कितनी जो सुनो कितनी
चौदह सौ करोड़ के पत्थर की मूर्तियों की बात करो ना,
ठीक है, वो गलत था।
नौकरी दी,
हैं? बिल्कुल गलत था, सरकार का पैसा
आपने कार्रवाई क्या की? आपने क्या कार्रवाई की?
अभी भी उसमें जांच चल रही है, अभी भी उसमें
ठीक है, ठीक है, हाँ,
ये एक बात बताइए, देश में इतनी बुरी स्थिति बता रहे हैं कि आर्थिक स्थिति में, तो अब क्या नई संसद बनाने की है उसकी आवश्यकता थी? जो ये बना रहे हैं, इतनी पुरानी अच्छी बिल्डिंग को तोड़ रहे हैं, ये क्या आवश्यकता थी? जब डीजल और पेट्रोल और देखिएगा
वो वो हाँ, क्या
मैं बताना चाहूंगा, जो अभी ये विकास की बात कर रहे हैं, जो इनकम टैक्स पेयर, जो व्यापारी राजस्व देता है, उनके पैसों को जो सफाई में नाच गाने कराए जाते हैं, उनकी क्या आवश्यकता थी?
सैफई में, सैफई में जब सलमान खान, ठीक है, सैफई, ठीक है, सैफई में जब सलमान खान, माधुरी दीक्षित, इनका रेला लगता था, मेला लगता था पूरा, वो ठीक था।
ऐसा है, वो कोई पैसे से नहीं आते ना कोई उसमें सरकारी पैसे का वो दुरुपयोग होता है, ये गलत कह रहे हैं। और दूसरी बात ये,
अरे भैया, ये भैया कौन से नेता होते हैं? हम अगर चार टेंट कुर्सी लगाना चाहें तो उसमें भी पैसा खर्च हो जाता है। आपके यहाँ फ्री में नाच रहे हैं, आप फ्री में नाच नचवा रहे थे, सलमान खान फ्री में नाच रहा था,
आप गाय पे देखिए चल के फिलहाल गाय देखिए फिर के आ जाते हैं। हाँ, समाजवादी लोग हैं ना, वो आ जाते हैं ऐसे ही बिना पैसे के आ जाते हैं।
अब क्यों नहीं आ रहे?
कौन? अब जब अब बुला लेंगे, जब आ जाएंगे।
अब क्यों नहीं आ पा रहे? अपनी मूर्ति लगवाना बढ़िया है,
सही है, अपनी मूर्ति पहले लगवा लो जी।
ठीक है, और सरदार वल्लभ भाई पटेल की लगी वो गलत है। देखिए, ये देखिए, वो गलत है, ये सही है। वाह भैया मालिक वाह, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। एक बात बताइए, एक बात बताइए, ठीक है,
एक तरफ चाइना का विरोध करते हो, चाइना से मूर्ति लगवाते हो, चाइना से सारी चीज बनवा के लगवाते हो। दो बार इन्होंने जो रिजर्व बैंक से पैसा निकाल लिया।
ठीक है, मुझे ये बता दीजिए, आप, आप देखिए, आप फंस गए, आप फंस गए। आप कह रहे हैं कि मायावती जी ने अपनी मूर्ति लगाई वो सही है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति लगाना वो गलत है, जिसने पूरे देश को जोड़ दिया।
हमारी सरकार में आप कह रहे हो कि सरकार ने मूर्ति लगवाई,
मायावती जी की मूर्ति कैसे सही है? नहीं, मैं आपसे पूछूंगा, ठीक है, ये बताइए, ठीक है, मैं आपसे भी नहीं पूछूंगा, इधर आइए, पीछे युवा कुछ बैठे होंगे, ठीक है, आप देखिए, बिल्कुल घबराइएगा मत, पहले से नर्वस मत होइए। ये बताइए कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को जानते हो? नाम सुना है?
जी
बचपन से किताबों में पढ़ा होगा, ठीक है। मायावती जी एक राजनेता है, उनको भी जानते होंगे, ठीक है। ये बताइए, आप अपने दृष्टिकोण से बताइएगा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति लगाना वो ठीक है या फिर मायावती जी की जीते जी उनकी राजनेता की मूर्ति लगाना वो ठीक है?
सरदार वल्लभ भाई पटेल की।
ये देखिए, देश का एक छोटा सा युवा भी बता रहा है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति लगना वो ठीक समझ में आता है, मायावती जी की मूर्ति कैसे समझ में आता है?
मायावती जी की मूर्ति लग रही है, दलित प्रेरणा स्थल बनाए गए हैं जिनकी पहचान आज तक किसी भी पार्टी ने नहीं बनाए, और कोई पार्टी बनाई आज तक इन लोगों।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये बताइए, आपसे पूछ लेता हूं, ठीक है, आप मुस्कुरा रहे हैं इसलिए पूछ लेता हूं, ये बताइए कि मायावती जी ने अपनी मूर्तियां लगवा ली, वो ठीक है?
नहीं, गलत है, गलत।
गलत है, ठीक है, आपने ठीक है सीधे अपना स्टैंड रख दिया, गलत है। अब आप पर आ जाता हूं। आपको नहीं लगता कि जो बड़े दल हैं उसमें आप जाते हैं या आपका फायदा लेकर बाद में आपसे दूरी बना ले?
राख तले चिंगारी रख, कुछ तो पहरेदारी रख, अमन जरूरी है देश में, तू जंग की तैयारी रख। निषाद पार्टी सही समय पे सही गठबंधन, सही वोटर को समझाना। हमारे पास भाड़े के पहलवान नहीं, अखाड़े के पहलवान हैं। हमारे पास कैश वाले नहीं, कैडर वाले लीडर हैं। हमारे पास विज्ञापन वाले नेता नहीं हैं, ज्ञापन वाले नेता हैं। निषाद पार्टी अंदर खाने अपनी जमीन तैयार कर चुकी है। अट्ठारह प्रतिशत मछुआरा उत्तर प्रदेश का जाग रहा है। जिस दिन वो जाग लेगा, झुआ भर वोट के ऊपर पौए का लेबल बड़ी पार्टियों ने चिपका रखा था कि पौआ पिला के उनकी पांच बार पौआ पिला के वोट लेते थे, पांच साल लतिया।
खुलकर बताइए कौन सी पार्टी?
जितनी भी बहत्तर वर्षों में पार्टियां रही, उन पार्टियों ने झुआ भर वोट के ऊपर पौआ का लेबल चिपका रखा था। निषाद पार्टी ने उन झुआ भर वोट के ऊपर से पौआ का लेबल हटा दिया है। अब वो झुआ भर वोट सत्ता में आने के लिए बेताब हो गया। जितनी समाजवादी पार्टी तो अपने परिवार की अंतर कलह को देखे ना, राजनीति से त्याग ले लेना चाहिए।
समाजवादी पार्टी भी ऐसा करती थी। आपने जो पौए पे जो चिप्पा वाली बात कही है वो भी करते थे,
हाँ हाँ, इन्होंने तो हमारे समाज को बड़ा गुमराह किया है।
तो जब आप इनके साथ थे तो आपने भी वही काम किया था।
हम ऐसे किसी भी, हम तो इनकी स्ट्रेटजी जानी कि इन्होंने किस तरीके से हमारे
आप जब तक जान पाए कि पौए पे चिप्पा लगा रहे तब आप निकले वहां से।
समाज को जगाने के लिए बहुत सारे ऐसे फैसले करने पड़े जो समाज को ऐसा लगा कुछ चीजें दिखने में डरावनी होती हैं लेकिन अंदर का रहस्य बड़ा अच्छा होता है उनका। मान्यवर संजय कुमार निषाद जी ने अपने परिवार का त्याग करके और ये जो झुआ भर वोट था इसे एकत्र कर दिया है, जो ये अलग अलग जातियों में पाँच सौ अठहत्तर अलग
परिवार का त्याग करके बेटे को सदन पहुंचा दिया।
एक वकील की आवश्यकता थी जो संसद में जाके विधानसभा के अंदर जाके कॉपियां लेके आए संविधान की, और जिन कॉपियों के माध्यम से जनता को जगाया जाए। अगर हमने एक बाहुबली विधायक बनाए विजय मिश्रा जी, वो पार्टी से किनारा करते चले गए। इस वजह से प्रवीण निषाद जी पर भरोसा किया गया था कि इंजीनियर हैं, पढ़े लिखे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी।
अगर कल इन्होंने टिकट नहीं दिया, कल इन्होंने अगर लोकसभा अगले 2024 में इन्होंने टिकट नहीं दिया, फिर बसपा के पास
हमें हमें बताने की जरूरत नहीं है कि उत्तर प्रदेश का निषाद समुदाय ये जानता है कि जो धोखा देगा वो धोखा खाएगा। जो धोखा देगा, जिन जिन पार्टियों ने हमारे समाज को धोखा दिया, सत्ता से दूर होते चले गए। कांग्रेस ने हमारे समाज को कांग्रेस का बटन दबाते थे, पंजे का दो पंजा इधर से खाते।
घर घर अभी अभी आप घर घर ट्रायल फेज पे हैं,
उत्तर प्रदेश की जनता का क्लियर विजन है। एक ये सब राजनीति हटा दीजिए, एक ही मुद्दा काफी है भाजपा को वोट देने के लिए, वो है जब बसपा और सपा की सरकार थी चार से छह घंटे लाइट आती थी, आज चौबीस घंटे की सर लाइट आ रही है। सिर्फ एक ही मुद्दा काफी है बीजेपी को दोबारा लाने के लिए।
ठीक है। और एक और मुद्दा काफी नहीं है ना लाने के लिए कि महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई है।
महंगाई बढ़ रही है लेकिन साथ में रोजगार भी बढ़ रहा है। आज आज की पब्लिक आत्मनिर्भर हो रही है।
कहाँ बढ़ रहा है? पकौड़े बेच के बढ़ रहा है।
नहीं नहीं, महंगाई बढ़ रही है तो आमदनी भी तो बढ़ रही है। आज तनख्वाह देखिए ना, सरकारी कर्मचारी की तनख्वाह देखिए आप, बढ़ गई है, पहले से तो बढ़ी है।
कितनी हो गई?
उन
और जो पकौड़े बेच रहे हैं ये भी रोजगार में है।
नहीं तो उन्होंने स्टार्टअप तो दिया ना, इन्होंने क्या दिया?
स्टार्टअप दिया, कैसे स्टार्टअप दिया?
स्टार्टअप दिया, उन्होंने योजना लेके आए, आज वेंडर्स वेंडर्स के लिए स्कीम लेके आए।
बीजेपी को देंगे तो कौन सा टॉनिक पिला रहे हैं आप? मैं ये इसकी बात कर रहा हूं, आप सुरक्षा की बात कर रहे हैं, जेब में दस का नोट नहीं है, क्या झपट मारा झपट से अच्छी है?
हाँ, झपटमार नहीं है, सड़क पे सुरक्षा है, सड़क पे गड्ढे नहीं।
ये तो कह रहा हूं, जेब में आप दस का नोट नहीं छोड़ेंगे, जेब में दस का नोट नहीं छोड़ेंगे, फिर कौन सी सुरक्षा देंगे?
जिनके पास जो ऐसे अक्षम हैं उन्हें हमने फ्री राशन देने का भी काम किया है, और जो निराश्रित हैं ऐसी बानवे लाख महिलाओं को
शिक्षा देने का काम नहीं किया, फ्री राशन देने का काम किया।
शिक्षा का भी है। हमसे ज्यादा शिक्षा अभी अलीगढ़ में ही एक यूनिवर्सिटी बनी है, और भी कई यूनिवर्सिटियों के उद्घाटन हुए हैं, बड़े बड़े शिक्षा के। और
उद्घाटन, उद्घाटन, शिलान्यास, लोकार्पण, नाम बदलना, बस ये है। जमीन पर क्या है? जमीन पर 102 का तेल हो गया, कहीं पर 103 का तेल हो गया, सैकड़ा पार कर गया। दूसरी तरफ बेरोजगारी है, ये सब कुछ चल रहा है देश में। आप कह रहे हैं गाड़ी से अगर उड़ा दिया चार किसानों को, ठीक है भैया उड़ा दिए।
अगर आपका चैनल ये कहेगा उद्घाटन शिलान्यास बेमानी है, तो मुझे फिर चैनल पे भी संदेह है कि इसने bulandshahr का मेडिकल बनता हुआ क्यों नहीं देखा आज तक, क्यों नहीं उस पर डॉक्यूमेंट्री बनाई है।
मैंने तो वो भी देखा कि जहां पर गाड़ी से आपने चार किसानों को उड़वा दिया, वो भी देखा मैंने।
बात आई शिक्षा की तो तुम ले गए किसानों पे। हम
नहीं, शिक्षा की भी बात कर रहा हूं, शिक्षा, अरे शिक्षा की बात कर तो रहा हूं। वो युवा सामने बैठा है, वो कह रहा है ठीक है, वो शिक्षित है, बीएड करा हुआ है, बेरोजगार है। बेरोजगारी का क्या भैया? ये एक बात बताइए, शिक्षा देकर अगर आप रोजगार नहीं दे रहे तो उस शिक्षा का क्या करें? चाटे चूमे बिछा के सोए, क्या करें भैया?
क्या पूरा देश सरकारी नौकरी करेगा? संभव है क्या ये?
प्राइवेट के लिए आपने क्या छोड़ा?
जो प्राइवेट हैं फिर
मैंने निवेश की बातें तो सुनी, निवेश क्या आया? आप bulandshahr में बताइए क्या निवेश आया बाहर से?
नहीं, जो इन आप सिकंदराबाद में जाके देखिए, जो नहीं
कौन सी फैक्ट्री आपने खोल दी? मैं सिकंदराबाद जाके देखूं, यहां ना दिखवा दो मुझे।
हैं, जो नई नई उद्योग लग रहे हैं,
कौन सा सैमसंग का लग गया कि एचटीसी का लग गया, किसका लग गया?
सैमसंग का नोएडा में नहीं लगा क्या?
नोएडा क्यों जा रहा है, मैं यहां की बात कर रहा हूं, बताइए।
हर कंपनी, अब तुम कह लो कि ऐसे तो उत्तर प्रदेश में परमाणु हमारे जिले में ही हैगा, ये और जिले में क्यों नहीं है? ये अपनी अपनी आवश्यकता के अनुसार।
ठीक है, ये बताइए bulandshahr का युवा जो है वो नौकरी करने दिल्ली नोएडा जाता है कि नहीं जाता? एक बार बताइएगा।
सर अंग नहीं है क्या?
जाता है। अब ये बताइए क्यों जाता है?
नोएडा भारत का अंग नहीं है क्या? नोएडा प्रदेश का अंग नहीं है क्या? जरूर bulandshahr में ही नौकरी लगेगी क्या?
ठीक है, समझ गया भैया। देखो युवाओं, आपको bulandshahr में ना नौकरी मिलनी ना कुछ मिलना। आपका अंग है महाराष्ट्र अंग है, दिल्ली अंग है, वहां जाइए, वहां नौकरी करिए, वहां पर नौकरी पेशा दे पाएंगे। यहां ठीक है, आप पलायन समझते क्या होता है पलायन?
हाँ, कैराना में देख,
आप कह रहे हैं पलायन हो रहा है, ठीक है भैया जाओ जाओ,
पलायन देखा है हमने अफगानिस्तान में, पलायन देखा है कश्मीर में, पलायन यहाँ की कोई पलायन नहीं हुआ, यहाँ का आदमी कोई ऐसे बाहर नहीं गया पलायन कर।
यहां का पलायन नहीं दिखा। अरे अभी तो बोले आपकी बाहर जा रहा है, नोएडा जाता है, दिल्ली जाता है, देश का अंग है, आप कह रहे हैं नहीं हो रहा पलायन।
जहां अपॉर्चुनिटी होगी वहीं जाएगा।
यहां अपॉर्चुनिटी क्यों नहीं है?
नहीं, यहाँ अभी एग्रीकल्चर सेक्टर है, एग्रीकल्चर का बड़ा हब है और एग्रीकल्चर अधिक होने की वजह से शहरी आबादी कम है। शहरी आबादी जहां कम होगी यहाँ किसान ज़्यादा है।
किसान ज्यादा है यहाँ, ठीक है, किसानों को तो आप संभाल ही लेते हैं। ठीक है, चलिए चलिए ठीक है। आप क्या कह रहे हैं?
सर मैं ये कह रहा था, हम साइबर कैफ़े की दुकान पर ऑनलाइन, मेरा नाम है आकाश, bulandshahr का निवासी हूँ।
नाम बताइए, नाम बताइए। हाँ आकाश बताइए।
हम साइबर कैफ़े की दुकान पर फॉर्म भरने जाते हैं ऑनलाइन पढ़ाई के लिए, तो एससी वालों के लिए फ्री होता है, ओबीसी वालों के लिए ढाई सौ रुपये फीस, जनरल वालों के लिए हज़ार रुपये फीस। ऐसा क्यों है सर? पढ़ाई तो सब बराबर करते हैं ना, फीस भी तो बराबर होनी चाहिए सबके लिए।
बच्चे तो मेहनत बराबर करते हैं ना पढ़ाई में सर।
नहीं ठीक है, ये इनके बस का नहीं है, लेकिन हाँ ये एक आरक्षण एक बहुत बड़ा मुद्दा है। आरक्षण को लेकर तमाम आवाजें भी उठती रहती हैं। ठीक है, आरक्षण ठीक है, मतलब ओबीसी, ओबीसी को जो आरक्षण मिलता है वो आप खत्म कर देंगे।
केवल एक चीज पे अपनी बात
ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। आपने कहा चिंता मत करो, आरक्षण खत्म कर देंगे, मतलब ओबीसी को आरक्षण नहीं मिलेगा। ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, ओबीसी को आरक्षण नहीं मिलेगा, यादवों को आरक्षण नहीं मिलेगा। ठीक है, अभी इन्होंने, अभी इन्होंने क्या बोला कि आरक्षण खत्म कर देंगे,
कहा अभी कहा इन्होंने, चिंता मत करो आरक्षण।
चिंता मत करो, आरक्षण खत्म कर ठीक है, ओबीसी को आरक्षण नहीं मिलेगा, ओबीसी को आरक्षण नहीं देंगे तो कैसे चलेगा, वो आपसे नाराज हो जाएंगे।
मेरे भाई साहब मेरी पूरी बात तो सुन लो। कि ऐसा है, मैंने उस भैया की बात का यूं उत्तर दिया था कि जब सारी चीजों को बेच देंगे, नौकरी की रहेंगी ना, तो आरक्षण की जरूरत ही क्या है फिर आगे, तो ये अपने आप ही भाजपा वाले खत्म कर देंगे।
कि चिंता मत करो, आरक्षण खत्म कर देंगे।
मैंने ये बोला था।
आपके सामने एक bulandshahr का युवा कह रहा है कि भैया हम साइबर कैफे में जाते हैं तो हम फॉर्म भरते हैं तो इतने का, वो फॉर्म भरते हैं तो इतने का, वो फॉर्म भरते हैं तो इतने का, हम समान एक आर्थिक बैकग्राउंड से आते हैं, तो ऐसे में ये भेदभाव क्यों है? और ये मुद्दा मेरे को लगता है कि बात करने योग्य है।
आरक्षण जो है अगर बाबा साहब ने दिया तो दबे कुचले समाज को ऊपर
आपने क्या किया? पुरानी बातें नहीं, आपने क्या किया?
ना उसे रिफॉर्म करने की हमने कोशिश भी की थी, लेकिन इन्होंने एक साथ बहुत बड़ा प्रदर्शन करा पूरे देश में कि ये तो भाजपा आरक्षण खत्म करने जा रही है, मारो पीटो, और पूरे देश में
अरे भैया, अरे महाराज, मैं समझ गया आप सरकार में क्यों हैं, आप कोई फैसला ही नहीं ले पाते, इतना डरते हैं इनसे आप।
हम सरकार में इनकी उस पे नहीं है, जनता ने वोट दिया, जनता ने बैठाया, राजतंत्र नहीं है।
इनकी सुनते हैं, आपने कहा इनकी सुनते हैं, इनकी वजह से आप नहीं कर पाए।
मुलायम सिंह का बेटा, मैं कह रहा हूं जी, गांधी जी का बेटा गांधी जी हो
अरे आपने कहा कि इनकी वजह से नहीं कर पाए, आप इनकी सुनते हैं।
नहीं, इनकी क्यों सुनते हैं? जो आरक्षण व्यवस्था बिल्कुल सही है और जो इससे आगे।
अभी तो आपने कहा इनकी वजह से नहीं। मिल गया जवाब। आपके जो बीजेपी के हमारे भाई सत्ता पक्ष वाले, उन्होंने कहा कि जो है ऐसे ही साइबर कैफे में जाओ, ऐसे ही तुम ज्यादा दो वो कम दे, सब बढ़िया है।
वो तो हर सत्ता में होता है सर, हर बार यही होता है, हर बार यही होता है। कोई
तो ऐसे ही भैया देखो, देखो आपने बड़ा एक मेरे को बढ़िया लगा, आपने बहुत भावुकता के साथ कहा हर सरकार में यही है। और आपके लिए ठीक है, कार्यक्रम से अलग हटके, कार्यक्रम से थोड़ा अलग हटके एक बात बताता हूं। देश में क्या है, एक बात समझिएगा, युवा युवा से बात कर रहा है, एक बात समझिएगा, एक तरफ नब्बे प्रतिशत लोग हैं, एक तरफ एक प्रतिशत लोग हैं। जो एक प्रतिशत है वो राजा है, और जो नब्बे प्रतिशत निन्यानवे प्रतिशत है वो सिर्फ इसीलिए बने हैं, आम है, चूस लिए जाएंगे, ठीक है ना, इसीलिए बने हुए हैं, उसको कभी मत जाइए।
उनका तो वजूद है, गरीब भी तो अपने लिए कुछ करते हैं। गरीब के बच्चे अभी सर ये बोल रहे थे कि हमने वो
वो आपका इस्तेमाल कर तो रहे हैं, हिंदू मुसलमान करके लड़ा रहे हैं, जाति करके लड़ा रहे हैं, तमाम विषयों पर लड़ा रहे हैं।
आप एक बात समझिए कि देश में दो ही धर्म हो सकते हैं, दो ही जात हो सकती है। एक होती है एक प्रतिशत में जो आती है, दूसरी है जो निन्यानवे प्रतिशत में आती है। इसके अलावा जो जात धर्म के नाम पर ये लड़वा रहे हैं वो आप निन्यानवे प्रतिशत में हैं।
सरकार तो जनता का नाजायज फायदा उठाती है, आपस में लड़वाती है, आपस में पार्टी
क्यों लड़ रहे हैं? वही तो कह रहा हूं कि निन्यानवे प्रतिशत में आते हैं आप, फिर क्यों लड़ रहे हैं?
गलत है ना सर ये सब चीज़। तो फिर बच्चों के साथ क्यों अन्याय होता है? गलत होता है। पढ़ने वाले मेहनत करते हैं, किसी के पिताजी तीन सौ रुपये डेली कमाते हैं, किसी के दो सौ रुपये कमाते हैं। अब इन्होंने बोला क्या वो इंटर कॉलेज हमने बनवाया है, क्या इन्होंने अपनी जेब से बनवाया है?
जनरल वाला हजार रुपए में फार्म भरता है, जनरल वाला हजार रुपए में फार्म भरता है, एससी वाला मुफ्त में फार्म भरता है। ये तो गलत है ना, गलत बात है।
चलिए ठीक है, आप तीनों का सबका मुझे मिल गया। ठीक है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। आखिरी आखिरी कमेंट बताइएगा, क्यों आपकी जो सरकार है वो बननी चाहिए? बहुत जल्दी सर।
जिन्हें आज तक हिस्सेदारी ना दी गई, संविधान में सबका हक बराबर लिखा गया है, तो गरीब का बेटा तड़प तड़प के मर जाएगा अब इलाज के अभाव में, अमीर का बेटा जो होगा उसका इलाज हो जाएगा, उसकी ज़िंदगी बच जाएगी। इस व्यवस्था को बदलने के लिए निषाद पार्टी की सरकार बननी चाहिए।
समतामूलक समाज की स्थापना करने के लिए सरकार बननी चाहिए, सबको एक समान जो संविधान में अधिकार दिए हैं उसके अनुसार सरकार बननी चाहिए।
ठीक है, आप बीजेपी का आप बताइएगा, आपकी सरकार को क्यों वापस लाना चाहिए?
विकास के आधार पर रही बसपा की बात, मदहोशी की सत्ता में किसान मारे थे भट्टा में, यही सरकार बैठी है, खाद बीज की नहीं पूर्ति, मायादी की लगी मूर्ति, तो इनको सबने देखा है पूरे प्रदेश में, इनकी तो सरकार आनी नहीं है।
आप किस मुंह से बातें करते हैं किसान मार दिए भट्टा में?
तुमने पांच किलो तो खाद कम कर दिया, पचास किलो इन्होंने पचास किलो डीएपी का पैंतालीस किलो कर दिया, उसमें पांच किलो कम कर दिया, रेट बढ़ा दिए। इन्हें कुछ पता ही ना कि तुम बोल क्या रहे हो, इन्हें नहीं पता और जनता समझ चुकी है। हम स... मैं
पार्टी में पुलिस की सरपरस्ती में लाठियों के बीच में खाद यूरिया मिलता था सोसाइटी पे।
अभी एक अभी पिछले दो महीने पहले यूरिया नहीं मिल रहा था तुम्हें, मेरे भाई साहब को नॉलेज नहीं है।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए, जनता का भी बहुत बहुत शुक्रिया।
बोल नहीं पा रहा बीजेपी को।
और ऐसे ही अपने विधानसभा में जो भी मुद्दे हैं, जो भी समस्याएं हैं, वो अपने नेताओं के सामने रखते रहिए और नेताओं का ये कर्तव्य है कि वो उसका समाधान ढूंढते रहें। फिलहाल आज के लिए इस विधानसभा में इतना ही। सदर विधानसभा bulandshahr की अगली जगह हम फिर जाएंगे और वहां पर जाके बताएंगे आपको कि आखिर माहौल कितना गर्म है। फिलहाल के लिए शुक्रिया।